दोस्तों, आज बाजार में हमने ज़बरदस्त तेजी देखी। पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन में ही देखे तो बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट थी, लगभग ऊपर के लेवल से देखे तो 1500 पॉइंट की हमने गिरावट देखी है। आज उसकी भरपाई हो गई है, लगभग साढ़े आठ सौ पॉइंट की आज रिकवरी हुई है और इसके पीछे सबसे बड़ा योगदान आईटी इंडेक्स का है। आईटी शेयरों की वजह से आज हमने माहौल पॉजिटिव देखा है और ये तेजी बनी, इसके पीछे जवाबदारी थी ग्लोबल मार्केट की। फ्राइडे के दिन ग्लोबल मार्केट में बहुत ही ज़बरदस्त तेजी बनी थी और उसके बाद में हमारी भी शुरुआत तेजी के साथ में हुई और फिर काफ़ी अच्छी हमने तेजी देखी, लगातार बाजार में हमने पॉजिटिव माहौल बना। लेकिन क्या ये तेजी का दौर आगे भी जारी रहने वाला है या फिर वापस गिरावट होने वाली है? सबसे बड़ी बात यह है कि आगे की क्या संभावना बनी है और एफआई का रुझान क्या रह सकता है। आज एफआई ने क्या खरीदारी की है या बिकवाली की है? और सबसे बड़ी बात है क्रूड ऑयल, क्रूड ऑयल की क्या संभावना और इंडियन रुपीज डॉलर के सामने क्या पिट रहा है या फिर वहाँ पे कुछ रिकवरी हो रही है। इन सारी बातों का बाजार पे काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। इन सारी बातों को समझेंगे और 10 ऐसे स्टॉक को डिस्कस करने वाले जो ब्रोकरेज हाउस की तरफ से पसंद किए गए हैं, उनमें उनके टारगेट क्या है उनको जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले बीएसई सेंसेक्स की बात करें तो आज 60,747 के स्तर पर हमने क्लोजिंग देखी है। 846 पॉइंट की शानदार तेजी, यानी 1.41% दौड़ा हमारा बीएसई सेंसेक्स, लगभग डेढ़ परसेंट की तेजी और काफ़ी अच्छी तेजी है क्योंकि हमने तीन ट्रेडिंग सेशन में ही लगभग 1500 पॉइंट की ज़बरदस्त गिरावट देखी थी। अब निफ्टी फिफ्टी देखें तो 18,101 के स्तर पे आ चुका है, यानी एक मजबूत सपोर्ट फिर से निफ्टी फिफ्टी को मिल चुका है। 241 पॉइंट की तेजी थी, 1.35% निफ्टी फिफ्टी आज दौड़ा और ये काफ़ी अच्छी बात है। वैसे अगर आप देखें तो आज हमने इंट्राडे में फिर से वो 17,936 का लो भी देखा, यानी इस जो 18,000 का मजबूत सपोर्ट है वो टूटा था, लेकिन फिर बाद में खरीदारी के दम पे फिर से पॉजिटिव माहौल बनता हुआ दिखाई दिया। आज जो सबसे जो अच्छी तेजी बनी है वो निफ्टी के मजबूत इंडेक्स में, जिसमें निफ्टी 50, निफ्टी नेक्स्ट 50, निफ्टी 100 जो काफ़ी अच्छे दौड़े, वहाँ पे देख सकते हो 1% के ऊपर की तेजी है। मिड कैप के अंदर तेजी थोड़ी कम थी, लगभग 1% या आधा परसेंट के बीच में, लेकिन स्मॉल कैप में काफ़ी कम तेजी थी। स्मॉल कैप में देखें तो एक तरह से कोई बड़ी तेजी नहीं थी, यानी जो भी निफ्टी के बड़े मजबूत इंडेक्स थे वहीं पर आज हमने तेजी देखी है। अब यहाँ पे देखें तो ये जो सबसे शानदार हमने तेजी देखी है उसके पीछे जवाबदार है निफ्टी आईटी इंडेक्स, 2.83% की बम्पर तेजी। एक तरह से देखें तो बाजार का विनर बना है निफ्टी आईटी इंडेक्स। अब उसके बाद जो तेजी बनी है वो है पीएसयू बैंक में करीब 1.14% की तेजी थी और निफ्टी मेटल इंडेक्स लगभग 1.43% की शानदार तेजी। तो आज जो योगदान है आप देखें तो बाजार में तेजी का, उसके पीछे सबसे बड़ी जो आईटी की मेटल इंडेक्स, पीएसयू बैंक और इसके अलावा थोड़ा सा ऑटो इंडेक्स, ऑटो इंडेक्स भी आज 1.23% दौड़ा है। लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें कि बाजार में सबसे जो कम जिसने रिटर्न दिया वो है, देख सकते हो मीडिया। मीडिया में हमने मात्र आप देखें तो यहाँ पे सिर्फ आपको 0.43% की तेजी देखने को मिलेगी और निफ्टी एफएमसीजी सिर्फ 0.86% की तेजी थी। तो ये ओवरऑल आप देखेंगे तो आज बाजार में तेजी के पीछे ये दो तीन जो इंडेक्स थे काफ़ी मजबूत थे, जिसमें आईटी और मेटल।
तो यहाँ पे पॉजिटिव माहौल हमने दे के देखा है। अब इसके बाद में इंटरनेशनल मार्केट खुल चुके हैं और वहाँ पर भी सिग्नल पॉजिटिव निकल के आ रही है। इतनी बड़ी तेजी नहीं है, लेकिन शुरुआत पॉजिटिव हो चुकी है। डाउ जोन की बात करें तो thirty three thousand seven hundred thirty four के स्तर पे पॉइंट थ्री वन परसेंट की तेजी है। S and P five hundred में थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड टेन के स्तर पे पॉइंट थ्री नाइन परसेंट की तेजी है। नेस्डेक कंपोजिट की बात करें तो ten thousand six hundred fifty one के स्तर पे पॉइंट सेवन एट परसेंट की तेजी है। और रजल टू थाउजेंड इंडेक्स की बात करें तो यहाँ पे one thousand seven hundred ninety two के स्तर पे two point two six percent की तेजी है। कुल मिला के फिलहाल सिग्नल पॉजिटिव निकल के आ रहे हैं। अब यहाँ पे एफआई का रुझान आज काफ़ी सकारात्मक रहा है। आप देख सकते हो एफआई ने पिछले कई दिनों के बाद जम के खरीदारी की बाजार में, भले ही उनका जो भी आंकड़ा निगेटिव है लेकिन जो खरीदारी वो काफ़ी बड़ी है। आज एफआई ने बाजार में eight thousand six hundred forty three rupees का नया इन्वेस्टमेंट किया और पिछले कई दिनों के बाद काफ़ी बढ़ा है। सामने उन्होंने eight thousand eight hundred forty six rupees की बिकवाली की। इस तरह से उनकी जो बिकवाली निकल कर आई है वो टू हंड्रेड थ्री करोड़ रुपीज़ की है। तो ये आंकड़ा काफ़ी कम है, जो इशारा कर रहा है कि जल्द ही एक या दो ट्रेडिंग सेशन के बाद एफआई फिर से बाजार में खरीदार बनते हुए दिखाई दे सकते हैं। ये बाजार के लिए काफ़ी अच्छी बात है, राहत भरी खबर है, क्योंकि लगातार हम देख रहे हैं एफआई बहुत भारी बिकवाली कर रहे थे। एक बाजार के लिए जो अच्छी खबर और निकल के आ रही है, हमारा इंडियन रुपीज़ काफ़ी मजबूत हो चुका है, वो जो निचले लेवल से वापस रिकवरी शुरू हो चुकी है। 82.33 के आसपास आया इंडियन रुपीज़। आप देख सकते हो 3 जनवरी को ये 82.79 के आसपास चला गया था, वहाँ से काफ़ी ज़्यादा रिकवरी देखने को मिली है। ये बाजार के लिए एक बड़ा सिग्नल है पॉजिटिव। इसके अलावा जो थोड़ी सी बाजार के लिए डिसअपॉइंट करने वाली बात है कि क्रूड ऑयल की प्राइस फिर से बढ़ चुकी है। डब्ल्यू टी आई क्रूड फिलहाल 75.98 पर आ चुका है, जहाँ पे 3% की बड़ी तेजी है। ब्रेंट क्रूड 80.69 पर है, जहाँ पे 2.70% की तेजी है। अब ये ब्रेंट क्रूड उबाल आने के पीछे वजह है, चाइना ने अपनी जो बॉर्डर है उसको रीओपन कर लिया है और वहाँ से जो सिग्नल निकल के आ रहा है कि अब फिर से डिमांड बढ़ेगी क्रूड ऑयल की। और पिछले कई समय से जो जीरो कोविड पॉलिसी की वजह से चाइना में बिल्कुल डिमांड ठप थी, अब वहाँ से क्रूड ऑयल की डिमांड निकलेगी और इसी वजह से आज क्रूड ऑयल में बड़ा उबाल आ गया। अब यहाँ पे बाजार को लेकर जेएम फाइनेंशियल एसेट मैनेजमेंट के सीईओ सतीश रामनाथन का कहना है कि आने वाले समय बाजार में थोड़ा सा हल्का हमें प्राइस करेक्शन देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे उनका कहना है कि भारत में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में ज़बरदस्त ग्रोथ देखने को मिलेगी फाइनेंशियल ईयर 2023 में। पीएलआई स्कीम और दुनिया के बड़े देशों की कंपनियों की चाइना वन पॉलिसी के चलते भारत की तमाम कंपनियों को जोरदार फायदा होने वाला है। आगे चलकर भारत के मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में और भी अच्छी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और भारत जल्दी तमाम देशों के को भारी मात्रा में एक्सपोर्ट करता हुआ नजर आएगा, यानी जो इंडिया का एक्सपोर्ट का कारोबार बढ़ता हुआ दिखाई देगा। रामनाथन का कहना है कि मिड कैप कंपनियों के वैल्यूएशन फिलहाल ऊंचे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन फिर भी इनमें अच्छी तेजी और देखने को मिलेगी और आने वाले समय इन शेयरों में और हमें शानदार बढ़ोतरी की संभावना दिखाई देगी। इसके अलावा उनका कहना है कि रेलवे सेक्टर में शानदार तेजी के निवेश बनता हुआ दिखाई देगा। आने वाले समय रेलवे सेक्टर की कंपनियों में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है, यानी उनके हिसाब से आपको आरवीएनएल या आईआरएफसी में निवेश करना चाहिए। 2024 के आम चुनाव को देखते हुए सरकार रेलवे के लिए बड़ा आवंटन करती हुई नजर आ सकती है, यानी रेलवे के लिए काफ़ी ज़्यादा सरकार की तरफ से अनाउंसमेंट हो सकता है। लेकिन उनका कहना है कि इंश्योरेंस कंपनियों के बारे में अभी आपको वेट एंड वॉच करना चाहिए, आगे सरकार की तरफ से क्या रणनीति बनती है, कोविड के केस क्या आगे बढ़ते हुए दिखाई देंगे या फिर कमी होगी, तो क्या है संभावना, उसको देख के बाद में फिलहाल इस समय आपको इंश्योरेंस कंपनी में निवेश करने से पहले वेट एंड वॉच करना है, थोड़ा समय अभी आपको ध्यान रखना है।
आईटी कंपनी के शेयरों पे उनका कहना है कि आईटी सेक्टर में भारत का एक बहुत बड़ा योगदान है पूरे विश्व के अंदर, और इसके लिए अगर आप देखें तो ग्लोबल मंदी की वजह से कंपनियों को काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिला है। उनके खर्च में कटौती करेगी कंपनी, कुछ एम्प्लॉयज़ की छटनी भी कर सकती है, लेकिन आने वाले समय में इनका कारोबार तेज़ी से आगे बढ़ता हुआ और दिखाई देगा और ऐसे में आपको चुनिंदा आईटी शेयरों में निवेश करने के बारे में सलाह दी जा रही है। तो ये आप समझ सकते हो उनकी तरफ से आपको आईटी शेयरों में, इसके अलावा रेलवे के शेयरों में निवेश की सलाह दी है और मिड कैप में अच्छे शेयरों में आप दाव लगा सकते हैं। अब कुछ यहाँ पे ऐसे स्टॉक हम डिस्कस करने वाले हैं जिनके यहाँ पे टारगेट निकल के आ रहे हैं अलग अलग ब्रोकरेज हाउस की तरफ से। तो जो पहला है हमारा टाइटन कंपनी 2484 के आसपास खरीदारी की सलाह है और इसका जो टारगेट है वो 2875 का देखने को मिलेगा। ये प्रभुदास लीलाधर की तरफ से बाई की कॉल दी गई है। इसके अलावा पीएनसी इंफ्राटेक 314 के आसपास खरीदारी करनी है और इसका टारगेट 360 का देखने को मिलेगा। ये शेर खान की तरफ से इसकी बाई की कॉल निकल के आ रही है। तीसरा जो है वो मेरिको 514 के आसपास खरीदारी की सलाह है, 645 का टारगेट देखने को मिलेगा। ये भी शेर खान की तरफ से बाई की कॉल दी गई है। और इसके अलावा अगर आप देखें तो सीएसबी बैंक जिसमें आपको 250 के आसपास खरीदारी करनी है और इसका टारगेट आपको 313 का देखने को मिलेगा। यह एलकेपी रिसर्च की तरफ से देखने को मिला इसका टारगेट। इसके बाद में अगर आप देखें एचडीएफसी बैंक में खरीदारी की सलाह है, 1597 के आसपास की प्राइस है, इसका टारगेट 1800 देखने को मिलेगा। यह एमके ग्लोबल फाइनेंशियल की तरफ से ये बाई की कॉल दी गई है। इसके अलावा आपको फिनोलेक्स केबल में निवेश करना चाहिए 539 के आसपास और इसका टारगेट 660 का है जो शेर खान की तरफ से दिया गया है। इसके अलावा सेफलर इंडस्ट्रीज में निवेश की सलाह है, 2677 के आसपास ही निवेश करना चाहिए, आपको 3328 का टारगेट देखने को मिल सकता है, ये शेर खान का कहना है। इसके अलावा एनसीसी जिसमें 93.55 के आसपास निवेश करना चाहिए, आपको 110 का टारगेट देखने को मिल सकता है। यह आईसीआईसीआई डायरेक्ट की तरफ से बाई की कॉल दी गई है। तो ये कुछ स्टॉक है जिनमें आपको इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचना चाहिए और आने वाले समय आपको अच्छा डेफिनेटली रिटर्न भी मिल सकता है, काफ़ी मजबूत स्टॉक है। अब एक बार हम निफ्टी के सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन चेक कर लेते हैं तो यहाँ से फिर से गिरावट का माहौल बनता तो निफ्टी का पहला सपोर्ट 17,754 का है, ये सपोर्ट टूटा तो 17,648 तक जाता हुआ दिखाई देगा निफ्टी 50 और यहाँ पर भी नहीं रुका तो तीसरा सपोर्ट 17,502 का निकल के आ रहा है। ये एक मजबूत सपोर्ट है और इसके ऊपर जब तक निफ्टी ट्रेड करेगा फिर से ऊपर जाने की संभावना बनेगी। पॉजिटिव माहौल बना तो 18,006 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, ये ब्रेक हो चुका है। अब जो सेकंड रेजिस्टेंस निकल के आएगा वो 18,152 का है, इसको पार कर लिया तो फिर आपको 18,257 का तीसरा रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा और वहां तक पहुंचा फिर से बुलिश जोन में जाता हुआ दिखाई देगा निफ्टी। तो ये हमें वेट करना होगा कि क्या आगे संभावना बनती है। लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.